ऐ मत बेटा दुबई पहुंचते ही खत मत लिखना मुबाइल बेच देना खत लिखेगा न तो पढ़ने में बहुत टेंसन हो जाएगी हां तुमारे दाओद मामू जो बोले वो सुनना और घोड़ा भी लायन से चलाना वसूली भी बराबर करना बेटा और जब तुम्हारे मामू कोका लाने के लिए कहेंगे ना तो कोका गिन के लाना और हो सके पेकात कोका इधर भी ले खराना अरे कोके क्या करेंगे तुम अरे मुर्गी के बच्चे रखना है बेटा है महात ठीके भेज भुआ और हाँ केड बरी भी भेजना नरम नरम जे कीड और साल भेजना गरम गरम और यहाँ पर बेटा पावर बहुत जाती है तो एक बेटरीक भी भेज देना द्यान से और अगर बेटरीक नहीं मिली आहमत तो एक इमर जंसी ही भेज देना अरे जो यो सामान उसकी लिस्ट बनागे दे तो तो बेरा हो या चुड़ी आएगा अरे बेटा एमात वो लोग तुमारा हवाई जास पकड़ कर बैटे होंगे ये बेटा मैं तुमें सामान की लिस्ट देता हूँ हाँ अरे ये साल लाना बेटा एमात अरे सुम मत काड तुम बेटा इधारा अरै ये अर्छ कात अर्छ कूधा है ये दाउना आय मावा अर्य मावा हरे मावा हरे मावा さ करğuह tutti dov accuracy कर दो अरे कारे वचु वा दुबाई जा रहे हो अपने दाउद मामू के पार हम पहुचा देते हैं तुझे तरे दाउद मामू के पार मेरा बेटा गया नहीं कि आ गया है अब कौन कि लाएगा केड़ बरी नरम नरम कौन ओड़ाएगा मुझे शाल गरम गरम कहता था मेरा बेटा के डबल पगार बेजूंगा डबल टीवल तो दूर की बाद सिंकल में गया है जाओ भाई पानी गरम करो और उकारे का इंतिजाम करो इमाम साब ये देखो चिट्टी इसके जेव से निगली अरे बेटा हो सामान की चिट्टी होगी ये जगीरे की चिट्टी हो लिखता है कि जगीरे की तरफ से गाउवालों को नए साल का तौफा मिला अब कोई मिला गबर की जात का पूचे मुकाम पर पहुचो तो ऐसा ही होता है दिलीप को अमिताप को टेंशन अमिताप को शारुक का टेंशन और कपपर को जगीरा का टेंशन अच्छा है बहुत अच्छा है मगार जगीरा मेरे सामने पच्चा अगर मिला तो उसकी चास यात दिला दूँगा उसके माबाब यात दिला दूगा उसका घ्रादना नहीं दिला दूंगा। अधे कोई कॉंटेक्ट नंबर है उसका। खिंटी के पीछे हैं का बरसा। अच्छा। तो मोबाइल है सफिर के पास। और वह भी रिलाइंस का। तो थे हमारे पार थी रिलाइंस है। और रिलाइंस तो रिलाइंस फिरी है। अच्छा। अच्छा। रे कॉंड है रे जो बार बार में स्कॉल कर रहा है रे तिरा अबाफ। है मिली गुंडली तेरी मेरी और तेरी कुंडली में तेरी मत मेरे आटों लिखी है सख तो गलतपहिमी है और क्यों है रे तू गबबर वही गबबर जिसके एरिये में आजकल तो सुम में हिड होना चाहता है अच्छा, तो तू गबबर है अरे अच्छा हुआ रे तू फोन कर दिया ऐसे भी मैं तुस्ते मिलने वाला था अरे रिटायर हो जा रे, रिटायर समझा अरे रिटायर्मेंट का टायम अभी नहीं हुआ अरे फूरे पात साल बाकी है रामगर के टेंडर को लूटने खतम होने हाँ, और जब तक ये पूरान टायम नहीं होता किसी ने अगर इधर कुछ लूटने की कोशिस की तो उसके इतने टुकड़े करूँगा इतने टुकड़े करूँगा किन से किन से किन से भूल जाएगा अरे किल्टी के तो तेरे दिन बचे है रे कपर इतना कच्छा खिलाडी समझा है क्या रे अरे सोन गर से रिस्वत देखके ड्रासपर हुआ है रे मेरा इतनी जल्दी तो हार नहीं मानने वाला रे अरे अभी तो खेल सुरू हुआ है रामगर से तेरा नाम मिता दूँगा तेरे खुण में बहुत उबाल है अब यहां से तेरा सवाल है मेरे दिन में एक सवाल है तुस्से मिलने का खयाल है अरे फुण नजल इकलू क्या रहे तीन बोल वकद बोल अरे तेरे चित्ते भी अंटर पंटर है तो आपको लेकर चले आना कब बर महीं पे तेरा इंतजार करेगा मिलेगे ब्रेक के बाद अरे वक्राइब में पे प्राइब अर्वाद अरे प्राइब में प्राइब अरे प्राइब अच्छा तो तू है वो चिंदी चोर चिल्लर लोटो डाको बड़ा ही मेला कुछ एला मलिच्छा डाको है रे जा लाइब वो ऐसे नहा करा अरे का खिदी खिदी हसे है रे अरे तेरा दाथ देख मेल का रद्दा जमा है रद्दा अरे हमको नाने बेजत है तो रे मूँ से बाद जावत है आप क्लोज अप क्यूं नहीं करते है अरे बात करें तो बात चले अरे चप अरे तुझे बहुत आराम सा समझा रहा हो रे खपर अरे चला जाहां यहां से तो चगी रह तेरा बहुत पुरावाल करते गरे अबे क्या चुलूलारा एड़ा बाला समझाये मुझे गाव में कपपर का नाम चलता है नाम कपपर का नाम सुनकर लोग थर-थर कापते हैं और बच्चे गुजड़ी में दुबक कर सो जाते हैं और तू हराम जाता कपपर के नाम के साथ खिलवाल करता है अरे डरने वाले डरें, कापे वाले कापे, अरे जगीरा मगर ना डरें, अरे थैली का दूद पीके बला है रे जगीरा, अब कपर तुझको बनाएगा फकीरा, फकीरा समझें? कपपर की बेस्दी पे बेस्दी किये जा रहा है चार लोगों में कपपर की इसद ले रहा है और अपनी इसद बढ़ा रहा है कुछ बड़े लोगों का अदब लियाद है कि नहीं बेस्दी तो उनकी होती है जिनकी कोई इसद होती है अरे बहुत इज़ाद इंज़त की बात कर रहा है अरे का इलक्षन में खड़ा होने वाला है कर रहे अरे तुझको कैसे पता कि मैं इलक्षन में खड़ा हो रहा हूँ बहुत अंदर की बात है ही तो अरे जगीरा को सम वालूम है समझे अरे मैंने भी डाको की स्टिरी पड़ी है अरे डाको की आखरी स्टेफ राज निती ये राज निती समझे अरे तू एलक्साइँ में खड़ा तब तो हो तेरी जमानत नी सब्टों करवा तो मेरा नाम बुदल देना राजनीती राजनीती तो ऐसे कर रहा है जैसे राजनीती खी से मिले के घुम रहा हो अब तुझे तो आजाद से भी टिकट नहीं मिलेगा टिकट? हाँ टिकट मिलेगा जरूर मिलेगा टिकट तुझे और ये टिकट दूँगा मैं कहा का मालूम है उबर का टिकेट अरे टिकेट देने का ये कौन सा तरीका है रे अरे जगीर हमें सा पिलेक चे टिकेट लेता है पिलेक से समझे आकरमार यलगार याँ ऑ़स्वार आप अर्ण याँ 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 हुआ हुआ है हुआ है आग माद अख से पार ना एड्ड़ कॉँ़ कि मघश एंट것त वूड़ एंट ए忾20 हो एंट एंट अोग। अँड़ अज़ है उद्ट अजड़ अजड़ है, सहाव अजड़ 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 अरो कि अजय को बोलता थो एक क्या मैं बोलूं सुन सुना जलता कैसल वर्ड क्या करो आके मैं सल वर्ड अरे घूमेंगे पीरेंगे नाचेंगे गाएंगे जूले जूलेंगे और क्या अरे जंगला बंद करो रे गले मिलो सब क्यों सर्दार क्यों गले मिले हम क्योंकि आज बहुत दिनों के बाद मेरा भाई मिला है मेरा पिछला भाई अरे कले मिलो रे सब कले मिलो भाईया कहा खो गया था रे तू यह याद है वो संडे की साम जब तुम अर्माय और मम्मी पापा एसलवाड घूमने गय थे हम जूला जूर रहे थे तब तब ही एक ऐसा तूफान आया के तुम जूले में रह गया और हम पानी में भय गय रहे याद है अच्छी तरह याद है एसलवाड की वो खैलक शाम मैं भला कैसे भूलूंगा भाई मम्मी तेरे साथ ही उनका क्या हुआ अरे उनका तो उसी वक्त पानी में दम लिकल गया था रे लेकिन पापा तो तो तेरे साथ थे ना अरे उनका क्या हुआ रे वो वो भी उस वक्त निकल लिये और उसके बाद मैंने तुमारी इतलास सुरू कर दी और मुझे से किसी ने कहा कि तुम किसी गड़ पे हो तो मैं और गल ग्ण गूंते रहा और गण